जोतिशाचार्ज पंकच कुमार पांडे का आप लोगों को नमस्कार हमारे यूटूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्कृति से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तक पहुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनन्द उठाए चलिए सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग कासी पंचांग के अनुशार आज दिनांग 21 अक्टूबर 2020 है और दिन पुद्धवार है सक संबत 1942 है और विक्रम संबत 2077 है आज सुद्ध आश्विन मास के सुक्ल पक्ष की पंचिमी ति थी दिन में 2 बज कर 48 मिनट तक है उसके बाद खष्टी ति थी है नच्छत्र जेश्ठा नच्छत्र दिन में 8 बज कर 22 मिनट तक है उसके बाद मूल नच्छत्र है सुर्जोद्य 6 बज कर 20 मिनट पर होगी जबकि सुर्जास्त 5 बज कर 40 मिनट पर होगा आज दिन में आठ बजकर बाइस मिनट के बाद पुन्सवन सीमंत शेशु तामबुल भक्षन वाटिका रोपन दवरी औशद शेवन फसल काटने का सुभ मुहुर्त है आज सारदिय नवरात्र का पाचवा दिन है आज मा के पाचवे श्वरूप मा अशकंद माता की पूजा का विधान है कुमार कार्थि के भगवान असकंद नाम से भी जाने जाते हैं ये प्रशिद्ध देवाशूर संग्राम में देवताओं को शेनापती बने थे पुरानों में इने कुमार और शक्ति कहकर इनकी महिमा का वर्णन किया गया है इनी भगवान असकंद की माता होने के कारण मा दुरगा जी के इस स्वरूप को असकंद माता के नाम से जाना जाता है असकंद माता की चार भुजाएं हैं इनका वर्ण पोर्णत सुब्र है ये कमल के आशन पर विराज मान रहती है इसी कारण इन्हें पदमाशन पदमाशना देवी भी कहा जाता है मा असकंद माता की उपाशना से भक्त की समस्त इक्छाएं पोर्ण हो जाती है इस मृत्यू लोक में ही उसे परम शान्ती और सुख का अनुभव होने लगता है उसके लिए मोक्ष का द्वार अपने आप ही सुलब हो जाता है आज बुद्वार है और बुद्वार के दिन उत्तर दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए लेकिन अगर उत्तर दिशा की यात्रा करनी भी पड़े तो बुद्वार को घर से निकलने से पहले धनिया खा कर निकलना चाहिए ये था आज का पंचान चलिए अब बात करते हैं आज का राशी फल का और सबसे पहले बात करते हैं मेस राशी के बारे में मेश राशिवालों का आज आपका दिन मिला जुला रहेगा सामाजिक कार्जों में हिश्चा लेंगे आपकी वजह कई लोगों के काम पूरे होंगे निवेश को लेकर आपके शामने प्रस्ताव आएंगे लेकिन पूरी जाच परताल के बाद ही फैसला करें परिवार के लोग करना है गाय को हरा चारा खिलाएं ब्रिस राशिवालों को आज के दिन लगातार काम के कारण आज आप कुछ ठका हुआ मसूश करेंगे सेहत पर प्रभाव पर सकता है दीन चर्या में बदलाव लाने का प्रयास करें कारोबार आपका ठीक चलेगा कर्ज की रकम वापस मिले अंजान लोगों से दूरी बना कर रखें आज के लिए आपका लकी नंबर है तीन और आपको उपाई करना है गनेश भगवान को सिंदुर और दुर्वा चढ़ाएं इससे आपका मंगल होगा मिथुन राशी वाले लोगों को आज आपकी दिक्कतों का हल निकलेगा किशी बात को लेकर आज बिचलित हो सकते हैं तनाव लेने से बचें खान पान का ध्यान रखें सेहत में उतार चढ़ाओ बना रहेगा आर्थिक दिक्कत दूर होगी चात्रों का मन आज के दिन पढ़ाई में लगेगा आज के लिए आपका लखी नंबर है दो और आपको उपाय करना है बहते जल में नारियल प्रवाहित करें करकराशी करकराशी वालों को आज के दिन आज आपको काम्याबी मिलेगी नए रिष्टे बन सकते हैं सेहत आपका ठीक रहेगी आज दिन भर सकारात्मक्ता बनी रहेगी धन लाव होने की शंभावना है किसी अंजान वैक्ती से ज्यादा चर्चा ना करें बिरोधी आपके शांत रहेंगे ब्यवशाय आपका आगे बढ़ेगा आज के लिए आपका लखी नंबर है चार और उपाय करना है दुरगा जी के मंदिर में फल का धान करें सिंग राशी सिंग राशी वालों को आज आपका दिन सामान्य रूप से बितेगा धर्म कर्म के कार्जों में हिश्चा लेंगे रिष्टेदारों से किशी प्रकार का विवाद हो सकता है कानूनी मामले फिलाल अठके रहेंगे जोखिम से जुड़े कार्जों को फिलाल टाल दें आमदनी आपकी ठीक रहेगी आज के लिए आपका लखी नंबर है साथ और आपको उपाय करना है सायंकाल के समय में घर के शामने धीपक जलाएं कन्या राशी कन्या राशी वालों को आज के दिन सफलता वरा समय रहेगा किश्मत का शाथ मिलेगा अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए खर्च कर सकते हैं वितिये निवेश सुब होगा मित्रों के जरिये खुसखबरी मिलेगी आमदनी बढ़ाने के नए मौके आपको मिलेगे आज के लिए आपका लकी नंबर है चार और आपको उपाय करना है कुट्ते को रोटी खिलाएं इससे आपका कल्यान होगा तुला राशी तुला राशी वालों को आज आपको नई सुचना मिलेगी आफिश में किसी से विवाद होने की आसंका है नौकरी में परिवर्तन संभव है आपके काम में उन्नती होगी आप बेहद ही उत्साहित रहेंगे आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी निवेश का विचार फिलाल त्याग दें आज के लिए आपका लखी नंबर है दो और आपको उपाय करना है जरूरत मंदों को वस्त्र का दान करें ब्रिश्चिक राशी ब्रिश्चिक राशी वाले लोगों के लिए आज आपको परिवार से जुड़ी किशी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है आर्थिक स्थिती आपकी ठीक रहेगी आपके काम में ब्रिधी होगी दपतर का माहौल सांत रहेगा सामाजिक इस्थिती सुद्रिड होगी कर्ज लेने से बचें सेहत आपकी ठीक रहेगी आज के लिए आपका लकी नंबर है 9 और उपाय करना है ओम गनेशाय नमह का जाप करें धनूराशी धनूराशी वालों को आज के दिन आपके कार्ज पूरे होंगे आप अपनी जिम्मेदारी पूरी कर पाने के कारण बेहद खुस रहेंगे नया काम आपको मिलेगा करियर आगे बढ़ेगा किसी बात से विचलित ना हों बिरोधी आपके शांत रहेंगे अंजान लोगों की मदद ना लें वाहन चलाते शमय सावधान रहें आज के लिए आपका लकी नंबर है एक और उपाय करना है मंत्र का जाप करें मकर राशी मकर राशी वालों को आज आफिस का माहौल तनाव देने वाला होगा आप अपनी जिम्मेदारी से कार्ज करेंगे लेकिन अपसर इससे संतुष्ट नहीं रहेंगे क्रोध पर नियंतरन रखें आपको अनुभवियों से मदद लेनी चाहिए खुद को सकारात्मक रखने के लिए घुमने जाएं आज के लिए आपका लकी नंबर है एक और उपाई करना है माता रानी के मंदिर में चुनरी चढ़ाएं कुम्बराशे कुम्बराशी वालों को आज के दिन अटके हुए कार्ज पूरे होंगे आज आपको सफलता मिलेगी बुजुर्गों की शेहत को लेकर आप परिशान हो सकते हैं पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे अंजान लोगों से मिलते वक्त सतर्क रहें कर्ज की रकम वापस मिलेगी आज के लिए आपका लकी नंबर है पांच और उपाई करना है कन्याओं को मिठाई बाटेगी मीन राशे मीन राशे वालों को आज के दिन अचल संपत्ती खरिदने की योजना बना सकते हैं निवेश को लेकर आप उत्साहित रहेंगे आपको आज नए आउसर मिलेगा आपके काम पूरे होंगे कानूनी मामले आगे बढ़ेंगे संतान पक्ष से खुश खबरी मिलेगी वैवाहिक जीवन खुश नुमा रहेगा आज के लिए आपका लकी नंबर है साथ और उपाई करना है माता पिता की सेवा करें इससे आपका कल्यान होगा ये था हमारे यूटूब चैनल ग्रह गोचर में आज का पंचांग और राशी फल कल फिर हम आपके शामने उपस्थित होंगे पंचांग और राशी फल लेकर दोस्तों हम से मुलाकात करने के लिए मेरा नंबर है 94-311-14375 दूसरा नंबर है 88-25-77-76-33 किशी भी जोतीशिये शमाधान ही तू किशी भी ग्रह जाप करवाने है तू हस्त रेका दिखलाने है तू या कुंडली का मिरिक्षन करवाने है तू या कुंडली से रिलेटेड ग्रह जाप या रत्म धारन करने है तू एक बार आप हमसे नमस्कार